जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों मैं आपको बता ही रहा था कि orop 2 की थर्ड इंस्टॉलमेंट, तीसरी किश्त आपको दिवाली से पहले मिल सकती है। मैंने आपको पहले कई वीडियो में बताया, लेकिन दोस्तों बैंक की तरफ से orop 2 की तीसरी किश्त आना स्टार्ट हो गई है। जैसा कि आप पीछे मैसेज देख रहे हैं, एक पेंशनर लिखते हैं, sir I have received my orop 2 arrear third instalment same as previous amount Indian bank, यानी इंडियन बैंक की तरफ से orop 2 की तीसरी किश्त पेंशनर के खाते में आई है दोस्तों। और दोस्तों जो इनके खाते में ये अमाउंट आया है, arrear आया है, ये बिल्कुल सेम आया है जो इनको पहले किश्त मिली थी दूसरी वाली। तो दोस्तों ये मिला है बैंक के द्वारा जो pension ले रहे हैं पेंशनर, अभी स्पर्श ने प्रोवाइड नहीं करा है। और हम ये उम्मीद करते हैं कि जो स्पर्श के पेंशनर हैं उनको भी orop 2 की तीसरी किश्त दिवाली से पहले मिल जाए, हम ऐसी उम्मीद करते हैं। ऐसी दोस्तों एक और पेंशनर है, उन्होंने भी यही लिखा है, सर orop 2 की थर्ड इंस्टॉलमेंट आई है खाते में बैंक की तरफ से, आपको बहुत बहुत धन्यवाद सही जानकारी देने के लिए। दोस्तों मैं आपको बता ही रहा था पहले कुछ वीडियो में कि आपकी orop 2 की तीसरी किश्त आ सकती है दिवाली से पहले। तो दोस्तों बैंकों ने तो शुरुआत करती देनी, बाकी जो स्पर्श के पेंशनर हैं उनको भी मिल जाएगी और हम उम्मीद करते हैं कि दिवाली से पहले मिल जाए। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट लेटर, कल परसों मैंने एक वीडियो बनाया था फिक्स मेडिकल अलाउंस और ईसीएचएस पे कि भारत सरकार के पास डिमांड गई है कि जो फिक्स मेडिकल अलाउंस का भत्ता है, चिकित्सा भत्ता, वो 1000 से बढ़ाकर 5000 रुपए कर दिया जाए। तो दोस्तों एक लेटर निकला है और ये लेटर है वेलफेयर एंड रिहेबिलिटेशन बोर्ड की तरफ से, जिसमें फिक्स मेडिकल अलाउंस का पैसा 1000 से बढ़ाकर 5000 रुपए करने की मांग करी है। और दोस्तों इनके लेटर में एक फॉर्मेट बना हुआ है, जो ये फॉर्मेट इसमें रैंक भरेंगे, नेम भरेंगे, यूनिट भरेंगे, कैडर भरेंगे, कैटेगरी भरेंगे, जो भी डिटेल है, और फिर ये फॉरवर्ड करेंगे डिपार्टमेंट को। तो इसके बेस पर इनका फिक्स मेडिकल अलाउंस का भत्ता 1000 से बढ़ाकर 5000 रुपए कर दिया जाएगा, जैसा कि इस लेटर में भी लिखा हुआ है। दोस्तों ये लेटर है 31/10/2023 का। और दोस्तों वैसे ये लेटर भेजा गया है जम्मू एंड कश्मीर जोन को, enhancement of fix medical allowance to retiree from 1000 to 5000, यानी जो रिटायर हुए उनका फिक्स मेडिकल अलाउंस का पैसा 1000 रुपए से बढ़ाकर 5000 रुपए कर देना पर मंथ। और दोस्तों इसी का एक लेटर था पहले 16 आठ 2023 का, फिर इसी का रिप्लाई दिया था। तो दोस्तों यहाँ पे वेलफेयर एंड रिहेबिलिटेशन बोर्ड ने एक लेटर निकाला था, जो ये लेटर नंबर है 20 दस 2023 का, जिसके बेस पर इन्होंने रिक्वेस्ट करी थी डिपार्टमेंट से कि आप इस फॉर्मेट में ये भरकर हमें फॉरवर्ड करिए, और कब तक, पांच ग्यारह दो हजार तेईस तक। तो इसके बेस पर फिर ये डेटा मैच करेंगे, जिनसे ये डेटा मांगा गया उनके डेटा को रिकंसाइल करेंगे, मैच करेंगे और उसके बेस पर जो फिक्स मेडिकल अलाउंस का पैसा है वो बढ़ा देंगे। कितना, पांच हजार रुपए। जैसा कि इसमें लिखा है W A R B M H A, इनका letter number has requested to forward data of all pensioner to reconcile the data of W A R B. और दोस्तों ये इंफॉर्मेशन मांगी थी पांच ग्यारह दो हजार तेईस तक इस फॉर्मेट में, जिसमें retirement, state, home address, mobile number, फिर N O K, next of kin, फिर रिलेशन विद पेंशनर। तो ये फॉर्मेट है दोस्तों। तो ये भरकर देना था पांच नवंबर 2023 तक। तो दोस्तों मे बी दे दिया होगा और इस पे कार्रवाई हो भी होगी। तो दोस्तों मे बी ऐसा है कि इस पे भारत सरकार कुछ आगे लेटर निकाले भारत सरकार के द्वारा, और फिर ये हर एक पेंशनर पे लागू कर दिया जाए। यानी जो ईसीएचएस में जाना चाह रहे हैं वो ईसीएचएस में जाए, जो फिक्स मेडिकल अलाउंस लेना चाह रहे हैं वो फिक्स मेडिकल अलाउंस ले, चाहे वो 2003 से पहले आए हो या भी 2003 के बाद आए हो। यानी जो ऑप्शन उन्हें अच्छा लग रहा है वो ऑप्शन चूज कर सकते हैं, लेकिन दोनों में से कोई एक। ऐसा नहीं कि आप दोनों चीज ले रहे हो, ईसीएचएस की फैसिलिटी भी, सीजीएचएस की फैसिलिटी भी और, अ, फिक्स मेडिकल अलाउंस का पैसा भी, ऐसा नहीं। तो दोस्तों ये थोड़ी सी खुशखबरी हो सकती है कि हम बात कर रहे थे कि एक हजार से पांच हजार रुपए फिक्स मेडिकल अलाउंस का भत्ता करा जाए। तो दोस्तों ये मे बी पॉसिबल हो कि जो फिक्स मेडिकल अलाउंस का पैसा है वो कहीं ना कहीं राहत दे पेंशनर को। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको समझाई है। इकतीस दस दो हजार तेईस का ये लेटर है, तो इस फॉर्मेट पे भरकर दे दिया होगा डिपार्टमेंट को, उसके बाद डिपार्टमेंट खुद ही कार्रवाई करेगा इस फॉर्मेट के बेस पर। तो दोस्तों I hope सारी चीजें आप समझ गए होंगे। बाकी अगर आपको भी O R O P two की तीसरी किश्त आई है बैंक की तरफ से तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी, इसके रिगार्डिंग आपको और कुछ पूछ रहा हूँ तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। आपको ये लेटर चाहिए होगा तो आप ये भी ले सकते हैं। Thank you so much.